सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत। जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें शिक्षा विभाग की खबरों की, तो शिक्षा विभाग में एक बार फिर से बड़ी खबर सामने आ रही है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि पिछली सरकार द्वारा राज्य में सत्रह नवगठित जिले बनाए गए थे, यानी सत्रह नए जिले बनाए गए थे, जिसे हम नवगठित जिलों के नाम से जाने जाते हैं। इससे पूर्व राजस्थान में तैंतीस जिले थे। नवगठित जिले जो भी बने थे उनमें यानी पुनर्गठन के बाद से ही, यानी नवगठित जिले बनने के बाद से ही शिक्षकों की मांग की जा रही थी कि उनके विकल्प पत्र भरवाए जाए, या तो उनको पुराने जिले में रखा जाए या उनको नए जिले में पदस्थापित में पदस्थापन दे दिया जाए। लेकिन इसमें एक बड़ा लोचा ये भी था कि उनकी वरिष्ठता विलोपन का वरिष्ठता विलोपन भी हो रहा था, तो उसी के संबंध में अब विकल्प पत्र भरने के लिए आदेश जारी किया गया है। अभी हाल ही में बात करूं तो विकल्प पत्र अभी नहीं भरा जा रहा है, एक आदेश जारी किया गया है जिसके बारे में हम बात करेंगे। अभी ये विकल्प पत्र आपसे भरवाए जाएंगे। अब ये किन किन को भरना है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों, कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर की ओर से जारी इस आदेश को समस्त संयुक्त निदेशक स्कूल शिक्षा संभाग मुख्यालय को जारी किया गया है और विषय है नवगठित जिलों में पदस्थापित शिक्षकों से विकल्प पत्र भरवाने के संबंध में है। तो ये विकल्प पत्र नवगठित जिले जो भी है उनमें पदस्थापित जो शिक्षक है उनको ये भरना होगा। यानी ये बात यहाँ पे क्लियर हो जाती है कि किन को भरना है और किन को नहीं भरना है। भविष्य में जब ये विकल्प पत्र भरवाया जाएगा तो नवगठित जिलों में जो शिक्षक पदस्थापित है उनको ही विकल्प पत्र भरना होगा। तो यहाँ पे आगे बात ये बताई गई है कि उपरोक्त विषय अंतर्गत लेख है कि वर्तमान में नवगठित जिलों में कार्यरत शिक्षा विभाग के कार्मिकों के द्वारा विभिन्न माध्यमों से ज्ञापन एवं प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर निवेदन किया गया है कि इन तृतीय श्रेणी एवं समकक्ष जिला स्तर समूह कार्मिकों के वर्तमान में कार्यरत पदस्थापन स्थान के नवगठित जिले में सम्मिलित होने के कारण, यानी इनका कहना ये है कि जो शिक्षा विभाग में कार्यरत है उन्होंने ज्ञापन प्रस्तुत किया है, आगे प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया है और ये अपनी समस्या बताई है कार्मिकों ने कि वर्तमान में जो हम कार्यरत है पदस्थापन स्थान के नवगठित जिले में सम्मिलित होने के कारण, यानी जिस स्थान पर हम कार्यरत है वो नव जिला नवगठित हो चुका है, तो उसके कारण भविष्य में अगर स्थानांतरण शिक्षण होती है तो हमारी वरिष्ठता विलोपन हो जाएगी। तो इस वजह से जो उन्होंने अपनी समस्या प्रस्तुत की, आगे ज्ञापन दिया, उसके संबंध में यहाँ पे उन्होंने ये आदेश भी जारी करके बताया कि भविष्य में अगर स्थानांतरण शिक्षण की प्रक्रियाओं में मूल पदस्थापन नवगठित जिले के मूल जिले का चयन करने पर वरिष्ठ विलोपन होने के कारण कार्मिकों के द्वारा विकल्प पत्र लिए जाने की मांग की जा रही है। तो उक्त क्रम में शासन के पत्र दिनांक अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस द्वारा नवीन जिले में स्थानांतरित पदस्थापित किए जाने पर नियमानुसार पूर्व जिले से वरिष्ठता विलोपन तथा नवीन जिले में कनिष्ठतम वरीयता को स्वीकार करने की शर्त पर विकल्प पत्र लिए जाने की सहमति प्रदान की गई है।
तो शासन के संदर्भित पत्र की प्रति संलग्न कर प्रेषित की है। निर्देशित किया जाता है कि शासन के निर्देशानुसार कार्रवाई की जानी सुनिश्चित करावें। इसी प्रकार दोस्तों बात करें दूसरी और बड़ी खबर की तो वो है निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर से ही खबर है और समस्त जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय माध्यमिक को लिखा गया है। विद्यार्थियों की बैंक डिटेल आधार सीडेक करने के संबंध में है और यहाँ पे जो बात बताई है, राज्य सरकार द्वारा संचालित विविध लाभकारी योजनाओं का लाभ विद्यार्थियों को त्वरित शत प्रतिशत पहुँचने के क्रम में अधीनस्थ संस्था प्रधानों को निर्देशित करें कि समस्त विद्यार्थियों के 31 जनवरी 2024 तक बैंक अकाउंट आधार सीडे करवाना सुनिश्चित करें, इसे सर्वोच्च प्राथमिकता देवें। यानी विद्यार्थियों को जो आधार से अकाउंट है, बैंक अकाउंट, उसको आधार से सीडे करवाने की अंतिम तिथि इकतीस जनवरी 2024 निर्धारित की गई है, उससे पहले पहले ये काम करवाएँ। इस वीडियो को जारी करने का उद्देश्य दोस्तों एक ही है कि आपके पास सबसे पहले सटीक और सही जानकारी आपको उपलब्ध हो। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं। एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के।